आईबी सिक्योरिटी असिस्टेंट साथ ही मोटर ट्रांसपोर्ट में अगर मैं बात करूँ तो कई लोगों के सामने अभी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि भैया फॉर्म भरें या नहीं भरें, क्या करें समझ में नहीं आ रहा है। सर्टिफिकेट जो लिखा हुआ है वो कैसे क्या बनवाएँ, एमटी के लिए कौन कौन जो फॉर्म है वो भर सकता है। कई लोग लगातार इस बारे में कंफ्यूज हो रहे हैं, तो यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ें बहुत ही अच्छे से बताना चाहूँगा कि भैया जितने भी कैंडिडेट जो लगातार इस बारे में कंफ्यूज हो रहे हैं वो ध्यान में रखें। पहला जो हमारा डाउट था कि भैया फॉर्म जो है वो हम लोग भरें या नहीं भरें, ठीक है, तो आप सभी को फॉर्म जो है वो भर देना चाहिए, ठीक है, भर देना चाहिए। क्यों भर देना चाहिए? क्योंकि आपके पास अगर कार का लाइसेंस है तो फिर आप फॉर्म भर दो, अगर कार का लाइसेंस नहीं है तो तेरह नवंबर के पहले पहले आप उस लाइसेंस को बनवा लो, क्योंकि यही आपकी जो है क्रूशियल डेट है और इसी डेट पे सारे डॉक्यूमेंट्स आपके चेक होने हो, होंगे और इसके पहले पहले होना चाहिए, ठीक है। पहली चीज़ तो ये क्लियर हो गया। दूसरा डाउट देखते हैं, सर्टिफिकेट कैसे बनवाए। देखो इसमें अगर आप पॉइंट देखोगे एसेंशियल क्वालिफिकेशन में तीसरा लिखा हुआ है कि एक साल का एक्सपीरियंस जो है वो आपके पास होना चाहिए। अब ये एक्सपीरियंस के लिए क्या करें तो आप किसी भी प्राइवेट फर्म या संस्था से आप मोटर का जो एक्सपीरियंस है वो आप इसको बनवा सकते हैं, ठीक है, इजीली बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होती, इतना भी कोई चेकिंग वगैरह नहीं होती, बस एक एक्सपीरियंस आपका चाहिए होता है, ठीक है। बस सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि मोटर मैकेनिज्म का नॉलेज जो है वो आपके पास होना चाहिए। अब ये मोटर मैकेनिज्म क्या होती है मैं आपको अगले वीडियो में मैं आपको बता दूंगा ध्यान से, ठीक है। और तीसरा जो है कौन कौन भरें, तो भैया मेरे हिसाब से जितने भी स्टूडेंट हैं सभी को भर देना चाहिए, सभी को जो है वो आपका फॉर्म जो है वो भर देना चाहिए, जितने भी कैंडिडेट जो कहीं ना कहीं आप चाहते हो कि नहीं है जॉब करना, ठीक है, सभी को भर देना चाहिए। और ये ध्यान में रखें कि जिस भी स्टेट में आप रहते हो उस स्टेट का डोमिसाइल आपके पास होना चाहिए, ये ध्यान में रखें भरने के पहले, ठीक है। डोमिसाइल नहीं है तो फिर आपको फिर बाहर कर सकते हैं।